16 अगस्त की साम 7 बज़कर 13 मिनिट पर सूर्यदेव अपनी ही सिंग रासी में प्रवेश करेंगे जहां सूर्यदेव के प्रवेश करने से सिंग रासी में त्रीग रही योग बनेगा सूर्यदेव के अपनी ही सिंग रासी में प्रवेश करने से रासी चक्र की बहुत सी रासी उपर इसका अच्छा परभाव पड़ेगा तो वहीं कुछ रासी पर इसका नकारत्मक परभाव भी पड़ेगा सिंग राशी में बन रहे त्री ग्रही योग के कारण बुद की राशी पर इसका नकरात्मग परभाव पड़ेगा जिसके लिए उन्हें कुछ विशेश उपाय करने होंगे हरिद्वार के विद्वान जोतिसी पंडित सचांग सेकर सर्मा ने लोकल 18 को क्या कुछ कहा है सुनिए हैं यह बनता है तीकि क्या है कि कन्याराशी के स्ञामी भी बुध हैं जो हम पर बैखे हैं करने राशी या कह सकते हैं कोशटीम पैसा बनाएब रौब है इसको अगर ठोड़ा सा फोताज़ा है पेसा कैंछा बनाएब लेगा उ या इ давb कोई ना कोई कीमती चीज, कोई ना कोई इनका जो expensive assets होते हैं, उसमें लोस की योग भी है, फोन खो सकता है, कोई इनका कीमती समान खो सकता है, तो कन्या राशी वालों के लिए शुब है, और घर में किसी के व्यक्ति के बड़े बुज़र्ग जो हो, विशेश रूप से महिला किसी बड़ी बुज़र्ग महिला के वज़े से, इनका जो medical में खर्चे होने का योग है, कन्या राशी वालों को, कन्या राशी वालों का स्वामी बुद्ध बनता है, और बुद्ध का आदिपत्ते हैं यहां पर है, तो बुद्ध के लिए यह उपाय कर सकते हैं, कन्या राशी वालों के लिए पक्षियों को भोजन देना, पानी देना और अगवान गणेश के इस्तुति करना सबसे लागत है, तो सोला तारिक को सूर्य आ जाएंगे और शुक्र बुद्ध रहेंगे, तो सोला तारिक से 21 अगस्त तक यह लगबग 5-6 दिन यह त्रिग्र यह रहेंगा